Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। अब आपकी बोर्ड परीक्षाएं हो गई हैं और आपका कल केमिस्ट्री का पेपर था, पूरा पूरा समाप्त हो गया है। अब आपके मन में केवल एक ही सवाल है कि आखिरकार आपका यूपी बोर्ड का रिजल्ट कब आएगा, साथ ही साथ हम लोग कितना नंबर पा जाएंगे कि आसानी से पेपर में पास हो जाएंगे। ये मेजर दो सवालें हैं, ठीक है ना। और बोर्ड की कॉपी कैसे चेक होंगी उस पर भी मैं जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उस पर डेडिकेटेड वीडियो मैं बना दूंगा, परेशान मत होइए, ठीक है ना। और जो 2024 वाले बच्चे हैं वो बिल्कुल SKM study चैनल को यार सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब आपको यहाँ पर बोर्ड परीक्षा की क्या करवाई जाएगी, तैयारी करवाई 2024 की पूरी पूरा पूरा पेपर हम कवर कर देंगे, ठीक है ना, और पूरा पूरा सिलेबस कवर कर देंगे। अब तो आपके लिए प्ले स्टोर पर SKM study एप्लीकेशन भी लॉन्च कर दिया गया, जाके डाउनलोड करिए। साथ ही साथ मैंने पूरा पूरा पेपर जो है फ्री में प्रोवाइड किया है टेलीग्राम पर, हजारों Pdf फ्री में नोट्स टेलीग्राम में मिल जाएगा, तो जाके टेलीग्राम को आप लोग SKM study Telegram को जरूर नए बच्चे ज्वाइन कर लेंगे। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, जो पुराने बच्चे हमारे जो अभी पढ़ रहे थे हमसे, वो आखिरकार कितने नंबर चाहिए उनको बोर्ड परीक्षा 2023 में पास होने के लिए, कितना आखिरकार आपका पास मार्का होना चाहिए। तो इस वीडियो में पूरा पूरा कंप्लीट बताने वाला हूं। तो यार ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब कर देंगे। इसके पहले ही बताए थे, लेकिन आपने कहा था सर 10 मिनट 2 मिनट कीजिए, 10 मिनट में आप पूरा पूरा कवर कर दिए, ऐसे कैसे होगा? कोई बात नहीं, हम कम समय पूरा पूरा आपको बता देंगे, ठीक है ना। चलिए, तो ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले ये तो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है। तो हम बात करेंगे आखिरकार आपको कितने नंबर चाहिए पास होने के लिए। तो बस सिंपल सा एक तरीका है कि जो प्रैक्टिकल वाला है वो 30 में से 30 आपको प्रैक्टिकल के नंबर, प्रैक्टिकल आपको स्कूल से मिलेंगे ही, ठीक है ना। प्रैक्टिकल के नंबर आपको स्कूल से मिलेंगे ही, ये गलत हो गया, एक सेकंड। प्रैक्टिकल के नंबर आपको स्कूल से 30 नंबर के क्या होंगे, मिलेंगे ही। फिर 30 में आपको 29 30 तो आपको प्रैक्टिकल के नंबर मिलेंगे। कुछ पेपर आपके 100 नंबर के होते हैं और कुछ आपके कितने होते हैं, 70 नंबर के होते हैं। तो अगर 100 में से मिनिमम 33 नंबर पा जाएंगे तो आप क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे हर एक सब्जेक्ट में। यदि आप जो 70 नंबर वाले सब्जेक्ट हैं वो केवल 23 नंबर उनको पास मार्क का चाहिए। तो बात समझिएगा, 70 100 में से आपको जैसे हिंदी, गणित और अंग्रेजी 100 में से आपको 33 नंबर मिनिमम चाहिए पास होने के लिए, तब आप पास हो जाएंगे। और जो भी से 70 नंबर का, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कक्षा 10वीं के कुछ सब्जेक्ट हैं सभी सभी कक्षा 10वीं वाले, तो उनके लिए 70 में से केवल 33 नंबर लाना है। और ये तो आसानी से मिल जाएगा यार, और 70 में 30 आपको कहाँ मिलेगा, आपको स्कूल से प्रैक्टिकल का मिलेगा, आराम से आपका 53 नंबर तो ऐसे ही हो गया 10वीं वाले और कक्षा 12वीं वाले फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में। तो बस आपको यही चाहिए। तो पास होने के लिए बोर्ड परीक्षा में कितने नंबर चाहिए, तो केवल केवल आपको सौ में से तैंतीस नंबर चाहिए, जो सौ नंबर विषय है, और जो सत्तर में है उसमें तैंतीस नंबर चाहिए। एक चीज और, यदि आप हिंदी में फेल होते हैं, यदि आप हिंदी में फेल होते हैं तो सभी विषय में आपको क्या कर दिया जाएगा, फेल कर दिया जाएगा। यदि आप हिंदी में पास है, अन्य किसी विषय में फेल है, जैसे मैथ, बायोलॉजी, फिजिक्स या फिर कोई कक्षा दसवीं का साइंस सब्जेक्ट है, तो आपको कंपार्टमेंट एग्जाम देना पड़ेगा और कंपार्टमेंट एग्जाम देके उसको आप पास कर सकते हो। अब का कंपार्टमेंट एग्जाम कैसे होगा, कब होगा, इसकी मैं पूरी पूरी अपडेट बता दूंगा, परेशान मत होइए आप लोग सभी लोग। पहली बात, आप पास हो जाओगे, इतना आपको परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो जो चीज मैं बता रहा हूं आपको, सौ में से सौ में से तैंतीस नंबर चाहिए आपको पास होने के लिए, जो विषय सौ नंबर का है, और जो विषय सत्तर नंबर का है उसमें आपको केवल केवल तेईस नंबर की जरूरत है पास होने के लिए, ठीक है ना। और हिंदी विषय में पास है तो भाई साहब ठीक है, अगर हिंदी में फेल हो जाएंगे तो हर विषय में आपको फेल कर दिया जाएगा, ये भी दिमाग में रख लो। तो हिंदी में पास होना कंपलसरी है। अन्य एक सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट में यदि आप फेल भी हो जाते हैं तो आपका कंपार्टमेंट दिया जाता है, आप भरिए फॉर्म, एग्जाम दीजिए, पास हो जाइए, आपको बोर्ड पास कर देगा, ठीक है ना। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट थी, इसमें पास मार्क का मैंने बता ही दिया। तो बस यही वीडियो आपके लिए है और मैं आशा करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आई होगी। और रिजल्ट से संबंधित अपडेट के लिए यार चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि रिजल्ट कब आने वाला है, क्या बदलाव किया जाएगा, सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियोस के माध्यम से देने वाला हूं, आपके इस चैनल के माध्यम से। तो प्लीज जुड़े रहें। साथ ही साथ Telegram SKM study Join कर लीजिएगा, वहां पे रिजल्ट संबंधित सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।